हेलो दोस्तों, वेलकम टू Sleepy Classes। तो पांच क्वेश्चंस आज हम यहां पर सॉल्व करेंगे, प्रीलिम्स नजदीक आ रहा है और इस तरीके के जो हम क्वेश्चंस यहां पर सॉल्व करते हैं काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपकी प्रिपरेशन में। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से पांच क्वेश्चंस आपके लिए आज हम लेके आए हैं। टेस्ट सीरीज के ही हमारे क्वेश्चंस हैं, थोड़ा आपको आइडिया लगेगा किस तरीके से टेस्ट सीरीज यहाँ पर तैयार की जाती हैं। पहला जो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया था एग्रीकल्चरल सेक्टर से रिलेटेड, इंडिया के एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट्स आपसे यहाँ पर पूछी गई थी, आपको बतानी थी इनमें से कौन कौन स्टेटमेंट्स यहाँ पर करेक्ट हैं। ध्यान रखना है इस तरीके की टर्म्स का कि क्या डायरेक्टिव आपको वहां पर दिया जा रहा है, करेक्ट है या इनकरेक्ट। तीन स्टेटमेंट्स देख लीजिए, करेक्ट ऑप्शन अपने पास मार्क कर लीजिए, फिर एट द एंड हम सारे क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सेकंड क्वेश्चन में बात हो रही थी एक इनिशिएटिव के बारे में, debt service suspension initiative. Recently आपने न्यूज में भी सुना होगा, काफी इससे चलते इंडिया ने भी कुछ सपोर्ट इससे रिलेटेड प्रोवाइड किया था। अब आप बताइए कि इनमें से किसके द्वारा ये इनिशिएटिव यहां पर शुरू किया गया था, किसका इनिशिएटिव था। सेकंड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं तो यहां पर एक तरीके का हम कह सकते हैं एक, अ, सिचुएशन भरा क्वेश्चन आपको यहां पर दिया गया है। कह रहे हैं कि सरकार ने ऑयल खरीदा रशिया से, पेमेंट उसकी आईएनआर में की, तो कौन सी ट्रांजैक्शन के अंडर ये आपकी, कौन सी कैटेगरी के अंडर ये आपकी ट्रांजैक्शन यहां पर काउंट की जाएगी। चार ऑप्शन आपको दी गई हैं, करेक्ट ऑप्शन यहां पर मार्क कर सकते हैं आप। फिर हम बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन के बारे में। तो यहां पर अब आपको पूछा जा रहा है कि जो Monetary base, एक टर्म हमारी इकोनॉमी में हम यूज करते हैं, आपने जरूर सुना होगा इसके बारे में कहीं ना कहीं, कि इनमें से कौन सी चार ऑप्शंस हैं जो कि इस पर्टिकुलर टर्म के अंतर्गत वहां पर इंक्लूड की जाएंगी। चार ऑप्शंस हैं, चार कोड्स आपको यहां पर प्रोवाइड किए गए हैं। तो आराम से वीडियो पॉज करके इस क्वेश्चन को देखिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करेंगे इसको फर्दर। फिर आता है फिफ्थ क्वेश्चन, बात हो रही है AgriStack प्रोग्राम के बारे में। बहुत बार हमने इससे रिलेटेड आपके, अ, फ्यू मिनट्स में भी एक बार, एक दो बार इसका जिक्र हो चुका है, वैसे शॉर्ट्स में भी काफी बार हमने इसके बारे में डिस्कशन किया है। तो I hope ये क्वेश्चन तो आपके लिए बहुत ही ईजी है, आप इजीली इस क्वेश्चन को यहाँ पर मार्क कर सकते हैं। तो ये पांच क्वेश्चन हैं, आराम से पॉज करके वीडियो को हर एक क्वेश्चन को मार्क कर लीजिए। अब शुरुआत करते हैं इसको सॉल्व करने की बात, ठीक है जी। पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या था, पहले क्वेश्चन में एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड यहाँ पर बात की गई थी। एंड सिंस इन, अब अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वहां पर देखें, एग्री से काफी गुड नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट है यहां पर आपके लिए ट्रेंड्स को एनालाइज करना। कभी भी अगर आप इको सर्वे पढ़ रहे हैं, कोशिश कीजिए जो वहां पर आपको डेटा दिया गया है उसमें आप ट्रेंड देखिए क्या चीज बताई जा रही है, ठीक है जी। डेटा से ट्रेंड आपको खुद निकालना पड़ेगा, बट डेटा को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। और अगर आपने इको सर्वे जो अभी आपका रिसेंटली आया है इक्कीस बाईस का, अगर आपने उसको कवर नहीं किया है तो 99 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमने वहां पर डिस्कस किए, आप डेफिनेटली जाके उसे वहां पर कवर कीजिए। अब ये था क्वेश्चन आपका एग्री सेक्टर से रिलेटेड। तीन स्टेटमेंट्स दी गई थी, बताना था इनमें से कौन-कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहां पर प्रोवाइड किए जा चुके थे। पहली स्टेटमेंट देखते हैं, कह रहे हैं कि जितने भी सेक्टर्स हैं इंडिया में, एग्रीकल्चर आपका एम्प्लॉय करता है मैक्सिमम वर्कफोर्स।
सेकंड में कह रहे हैं कि due to shift from subsistence to commercial agriculture, जो एवरेज लैंड होल्डिंग है वो यहां पर इंक्रीज हो चुकी है इंडिया में। और थर्ड में कह रहे हैं कि जो इंडियन फार्मर्स की जो डिपेंडेंस थी मानसून पर, वो इंडिपेंडेंस से अगर हम उसे कंपेयर करें वो अब आपकी कम आती जा रही है। तो तीन स्टेटमेंट्स दी गई थी, तो यहां पर आपसे करेक्ट स्टेटमेंट पूछी थी। तो अगर आप थोड़ा सा सोचें इस क्वेश्चन के बारे में, थोड़ी सी कॉमन सेंस भी लगाएं, तो काफी इजीली आप इसे थोड़ा बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है जी, मान लेते हैं सेकंड स्टेटमेंट को हम सबसे पहले यहां पर उठाते हैं। ये कह रहे हैं सबसिस्टेंस से कमर्शियल एग्रीकल्चर में जो शिफ्ट यहां पर आया, सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर का मतलब क्या हुआ कि फार्मर वहां पर जो उपज तैयार कर रहा है, जो वहां पर प्रोडक्शन कर रहा है अपने पीस ऑफ लैंड पर, वो सिर्फ और सिर्फ सेल्फ सफिशिएंसी के लिए है, अपने घर का उनका राशन वहां पर बनता रहे उसके लिए वहां पर किया जा रहा है। तो इनिशियली पहले यही ऑब्जेक्टिव रहता था, सबके पास इस तरीके से small small parcels of land रहते थे बहुत समय पहले की अगर हम बात करें तो उस दौरान ऑब्जेक्टिव यही था कि वो इतना बेचने का वहां पर पर्पस नहीं था, अगर थोड़ा बहुत बिक भी जाए हाँ जी एक एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम वहां पर जनरेट हो जाएगी, बट पहले ऑब्जेक्टिव यही था। अब वो कमर्शियलाइज हो चुका है। कमर्शियलाइज का मतलब क्या हुआ, नाम से ही क्लियर हो रहा है कि हाँ जी अब वहां से source of earning, major source of earning वो बनता जा रहा है। तो अब उसके चलते क्या आपका एवरेज लैंड होल्डिंग इंक्रीज होगा? एवरेज लैंड होल्डिंग का मतलब क्या होगा कि एक व्यक्ति के पास कितने पीस ऑफ लैंड है। अब आप खुद सोचिए कि जिस तरीके से इंडिया की पॉपुलेशन वहां पर बढ़ रही है, ठीक है जी, अब उसके चलते जो आपकी एवरेज लैंड होल्डिंग होगी काफी इजीली आप बता सकते हैं कि यहां पर ये कम ही होती जाएगी, ये बढ़ेगी नहीं। ठीक है जी, अगर आपकी पॉपुलेशन वैसे की वैसे ही रहती, उस तरीके के फ्लक्चुएशंस नहीं आती जैसे कि हमने विटनेस की है आज़ादी के बाद से कि बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन आपकी यहाँ पर बढ़ी है, उससे पहले से भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन यहाँ पर बढ़ती जा रही है, तो डेफिनेटली उसके चलते जो हमारा एवरेज लैंड होल्डिंग रहेगी वो यहाँ पर इंक्रीज तो नहीं ही होगी या आपकी कम ही होगी, और वही एग्रीकल्चरल सेंसस ने भी वहां पर अपनी रिपोर्ट में बताया था। तो सेकंड स्टेटमेंट आप इजीली यहां पर रूल आउट कर सकते हैं। जब कमर्शियल एग्रीकल्चर की बात आ चुकी है, सभी अपना अपना काम वहां पर करना चाहते हैं, सभी अपने तरीके से वहां पर काम करना चाहते हैं। अब डेफिनेटली कोई भी फैमिली रहेगी उसके पास एक पीस ऑफ लैंड रहेगा, फर्दर जब आगे उनके वहां पर संतानें होंगी तो उसके चलते वो पीस ऑफ लैंड और बाइफर्केट हो जाएगा और डिवाइड हो जाएगा, जो कि हम जनरली विटनेस भी करते हैं। तो काफी इजीली आप सेकंड स्टेटमेंट को यहाँ पर रूल आउट कर सकते हैं। अब उसी के चलते अगर आप ऑप्शंस देखें कि आपके पास कोई ना कोई दो स्टेटमेंट्स तो यहाँ पर करेक्ट हैं ही, सेकंड आपकी यहाँ पर इनकरेक्ट हमने प्रूफ कर दी, तो उसके चलते आप फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन बहुत इजीली बता सकते हैं कि ये आपकी करेक्ट ऑप्शन है। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं, एडिशनल पॉइंट्स आपके लिए यहां पर देख लेते हैं क्या क्या है। तो वही चीज की एवरेज लैंड होल्डिंग डिक्रीज ही होती गई है इंडिया में ओवर द टाइम. फिर वहीं जो पहली स्टेटमेंट अब आपको दी गई थी, अभी जो पहली स्टेटमेंट थी इसका जो डेटा था ये आपका इको सर्वे में वहां पर मेंशन था, और हमने अपने 99 पॉइंट्स वाला जो इनिशिएटिव था उसमें भी यहां पर डिस्कस किया था कि अगर आप देखें यहां पर एग्रीकल्चर आपका टोटल Be it rural be it urban या फिर आपके मेल फीमेल, सबका टोटल मिलाते हुए अराउंड 23 मिलियन लोगों को यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेट करके दे रहा है। इंडस्ट्री वाइज एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर आपको बता दी गई है। उसके अलावा अगर आप देखें किस तरीके से आपका जो मैन्युफैक्चरिंग हो गया 6.24, तो उसके अलावा आपका जो ट्रेड हो गया, होटल रेस्टोरेंट, ये सभी चीज़ें आपकी 7.47। तो ये थोड़ा बहुत ट्रेंड आपको यहाँ पर ध्यान में रखना पड़ेगा, उसी के चलते आप ऐसे क्वेश्चंस, ऐसे स्टेटमेंट्स को वहाँ पर बता सकते हैं क्या वो करेक्ट रहेंगे या इनकरेक्ट। अब वही चीज़ यहाँ पर अगर आपको स्टेटमेंट्स किसी और तरीके से सेम मान लीजिए कि स्टेटमेंट्स आपको ही दी होती और यहाँ पर अगर आपको ऑप्शंस कुछ और तरीके से दी होती कि आपकी सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट स्टेटमेंट ही करेक्ट है या थर्ड स्टेटमेंट ही करेक्ट है, तो थोड़ा बहुत आपको बाकी स्टेटमेंट्स पर भी काम करना पड़ता। बट सिंस यहाँ पर आपको उस तरीके से सिर्फ दो ही स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट होते हैं कि मिनिमम तो दो करेक्ट हैं ही, तो अगर आपने सेकंड रूल आउट कर दी है तो बहुत इजीली आप अपने आंसर तक यहाँ पर पहुंच सकते हैं। ठीक है जी। तो इंडस्ट्री वाइज आपको एम्प्लॉयमेंट डेटा इको सर्वे में मेंशन किया गया था, वहीं से रिलेटेड आपके लिए क्वेश्चन यहाँ पर तैयार हुआ है, वहीं से रिलेटेड स्टेटमेंट बेसिकली यहाँ पर तैयार हुई है। फिर उसके अलावा अगर हम बात करें कि जिस तरीके सब्सिस्टेंस से हम कमर्शियल एग्रीकल्चर तक बढ़ते गए हैं, वैसे वैसे फार्मिंग टेक्निक्स भी वहाँ पर इंप्रूव होती गई है, एफिशिएंट मशीनरी का हम यूज करते गए हैं, बेटर इरीगेशन फैसिलिटीज हमारे सामने आ चुकी हैं, सरकार उस चीज़ के ऊपर बहुत काम कर रही है। तो इन सभी चीज़ों पर काम तो हुआ ही, बट साथ के साथ पॉपुलेशन में भी इंक्रीज आया, जिसकी वजह से एवरेज लैंड होल्डिंग यहाँ पर कम होती गई। और वही चीज़ हमारा जो एग्रीकल्चरल सेंसस है उसके आधार पर अगर हम यहाँ पर देखें तो कहाँ ये आपका 2.28 हेक्टेयर्स एवरेज लैंड होल्डिंग वहां पर मानी जाती थी इन 7071, जो कि अब आपका one zero, one point zero eight hectares पे आ चुका है 2015-2016 के हिसाब से। अब ये जो फैक्ट्स रहते हैं इनको आपको एग्जैक्टली कभी याद नहीं रखना है, ठीक है जी। जनरली आपसे ये जो फैक्ट्स अगर आप अपने मेंस आंसर राइटिंग में कोट करते हैं बहुत अच्छी बात है, आपको एक अच्छा पॉइंट वहां पर मिल सकता है, बट प्रीलिम्स में आपसे डायरेक्टली इतना प्रिसाइजली फैक्ट वहां पर नहीं पूछा जाएगा, बस ट्रेंड ध्यान रखना है क्या ये इंक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग है या आपका फ्लक्चुएट हो रहा है, ठीक है जी। तो वही चीज यहाँ पर पूछी गई थी। फिर उसी के हिसाब से अगर हम देखें कि रेनफॉल डिपेंडेंस पहले तो था ही, आजादी के समय तो था ही कि अगर आपकी बरसात हो रही है तो उस हिसाब से हमारी उपज अच्छी होगी, बट उसके बाद आपकी लेटर ऑन वही जो हमने बात की फार्मिंग टेक्निक्स इंप्रूव होती गई, माइक्रो इरिगेशन का इनकलकेशन हम यहाँ पर देख रहे हैं, ड्रिप इरिगेशन का यहाँ पर इनकलकेशन देख रहे हैं, इरिगेशन फैसिलिटीज वहाँ पर इंप्रूव हो चुकी है, रेन वाटर को वहाँ पर स्टोर करके फर्दर अगर आपकी इस तरीके से बरसात नहीं हो रही तो उस दौरान उस रेन वाटर को वहाँ पर यूज किया जा रहा है, तो डिपेंडेंस तो कहीं ना कहीं कम हुई है, तो आप इजीली स्टेटमेंट को यहाँ पर करेक्टली मार्क कर सकते थे। तो ये बेसिक सी एक्सप्लेनेशन है आपकी पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन के चलते, उसी के हिसाब से आपकी यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो आई होप इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बात हो रही है Debt Service Suspension Initiative। अब ये आपका न्यूज में सुना गया था, पूछा जा रहा था किस चीज का इनिशिएटिव है, तो ये जो इनिशिएटिव है ये जी ट्वेंटी का इनिशिएटिव यहां पर रहा था। अब बेसिक से एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि डेफिनेटली पेंडेमिक की वजह से, कोविड नाइनटीन की वजह से जितनी भी आपकी, जितनी भी इकोनॉमीज थी, क्यों हम अगर हम वर्ल्ड जो आपकी पूरे इकोनॉमीज है क्यों उन्हें कंसिडर करना, जितनी भी इकोनॉमीज थी सब पर असर पड़ा है, सबकी इकोनॉमी में वहां पर हमने डाउनफॉल विटनेस की है, कॉन्ट्रैक्शन वहां पर देखी है जीडीपी की। तो डेफिनेटली उस तरीके से जो बहुत ही ऐसे गरीब देश थे उनके ऊपर तो बहुत ही मेजर ब्लो था वो, ठीक है जी। क्योंकि डेफिनेटली उस तरीके का अगर हम जो डेटा कंपाइलेशन आईएमएफ द्वारा जो वहां पर की जा रही है कि हाँ जी अभी भी बहुत सारा जो डेट है, जो डेट सर्विस है जो कि वहां पर इन।
पूरेस्ट कंट्रीज को फर्दर जो आ, बाकी जो कंट्रीज वहाँ पर जो लोन एक्सटेंशन के माध्यम से उन्हें ऐसे इंसेंटिव्स वहाँ पर प्रोवाइड कर रही हैं, एक्सटेंशंस थोड़ी बहुत प्रोवाइड कर रही हैं, ग्रांट्स वहाँ पर प्रोवाइड कर रही है, उसको पैसा भी तो वापस देना है। बट अगर इस तरीके का पेंडेमिक वहाँ पर आ चुका है तो कैसे ये लोग रिपे कर पाएंगे? तो वही चीज़ यहाँ पर रियलाइज की गई आईएमएफ द्वारा, वर्ल्ड बैंक द्वारा, और उन्होंने जी ट्वेंटी को अर्ज किया कि आप सेटअप कीजिए डीएसएसआई, और उनके द्वारा ये इनिशिएटिव यहाँ पर लिया गया। डीएसएसआई के चलते क्या रहेगा कि जितने भी आपके ऐसे बायलेटरल ऑफिशियल क्रेडिटर्स रहेंगे, एक पर्टिकुलर पीरियड के दौरान उन्होंने अपना जो भी डेट सर्विस पेमेंट्स की मतलब जो भी उन्हें पैसा इन पुअर कंट्रीज से वहां पर आना था, 73 ऐसी low and lower middle income countries को वहां पर आइडेंटिफाई किया गया, जो पैसा उन्हें वहां पर आना था उन्होंने कहा कि इसमें थोड़ा सस्पेंशन दे दीजिए, आप इसे डिले कर दीजिए, आपको फॉरगिव नहीं करना है, आपको ये आ, माफ नहीं कर देनी है पेमेंट्स, बट आप थोड़ा समय दे दीजिए, कुछ रिपेमेंट आप पीरियड यहाँ पर बढ़ा दीजिए पांच साल का, उसमें एक फिर additional one year grace period यहाँ पर डाल दीजिए, ताकि ये जो कंट्रीज हैं ये पहले पेंडेमिक के असर को यहां पर सस्टेन कर सकें, रेजिलिएंट वहां पर बन सकें, जो बेसिक अम्यूनिटीज हैं जो कि उन्हें अपने आम जनता को प्रोवाइड करनी है वो यहां पर कर सकें। तो उसके चलते यहां पर आपकी बात रखी गई थी और यहां पर जिन कंट्रीज को आपकी इस तरीके से डीएसएसआई में अप्लाई करना था वो डायरेक्टली आईएमएफ के पास जाके अप्लाई कर सकते थे। अब डेफिनेटली उसके चलते उनको थोड़ी बहुत हेल्प भी मिली, बट फर्दर इसके बारे में अगर हम बात करें, काफ़ी हेल्प तो मिली, इमीडिएट लिक्विडिटी वहां पर एड्रेस वहां पर होगी इसकी वजह से, साथ के साथ जितने भी ऐसे एग्जिस्टिंग डेट सस्टेनेबिलिटी प्रॉब्लम्स थी इन सभी कंट्रीज में वो भी कुछ हद तक यहाँ पर आपकी रिजॉल्व होगी। तो 48 out of the 73 eligible countries आपने पार्टिसिपेट किया, जो कि दिसंबर 2021 में आपका इनिशिएटिव वहां पर खत्म हो गया था। ठीक है जी, मई 2020 से इनिशिएटिव आपका शुरू हुआ था, अप्रैल 2021 तक। फर्दर इस पर बात रखी गई थी इसे छह महीने एक्सटेंड किया जाए, जो कि वहां पर किया भी गया। और उसके चलते यहाँ पर जो हमारी निर्मला सीतारमन जी हैं उन्होंने भी इसमें बैकिंग प्रोवाइड की थी कि हाँ जी इस इनिशिएटिव को सिक्स मंथ की एक्सटेंशन यहां पर मिलनी चाहिए, जो कि फर्दर मिली भी, and in the end December 2021 में आपका इनिशिएटिव यहां पर समाप्त हो गया। ठीक है जी, तो ये इंपॉर्टेंट चीजें रहती हैं करंट अफेयर से रिलेटेड जो कि आपको पता होनी जरूरी है। अब ये जो एक्सप्लेनेशन हमने यहां पर डिस्कस की है, जरूरी नहीं आपको एग्जाम में क्वेश्चन उसी तरीके से आए कि हाँ जी जी ट्वेंटी का आपका इनिशिएटिव था या नहीं था, क्या क्या इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहां पर रखे गए थे, ये अब आपके लिए यहां पर इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बात हो रहा था, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इजीली I hope आपने सभी ने यहां पर इसे करेक्टली मार्क किया होगा। बात हो रही थी कि अगर रशिया से हम ऑयल खरीद रहे हैं, पेमेंट आईएनआर में कर रहे हैं, तो डेफिनेटली ये पेमेंट आपकी करंट अकाउंट में ही जाएगी। करंट अकाउंट अगर हम बात करें बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के बारे में, बहुत बार डिस्कशन हो चुका है। तो बेसिकली आपके इसमें दो कंपोनेंट्स रहेंगे, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट में जितना भी ट्रेड वहां पर होगा, गुड्स का, सर्विसेज का जो वहां पर ट्रेड हो रहा है, ठीक है, जो भी आपके इनविजिबल जो हम जिसके अंदर उसे कैटेगराइज करते हैं, वो सभी चीजें आपकी यहाँ पर इंक्लूड की जाती हैं। तो उसी के आधार पर जो इस तरीके से पेमेंट वहां पर आईएनआर में की जा रही है, जिसके चलते हमने तेल वहां पर खरीदा है, तो वो डेफिनेटली आपका करंट अकाउंट में ही यहाँ पर ऐड किया जाएगा। तो वही चीज आपको यहाँ पर समझाई भी गई है कि दो मेजर कंपोनेंट्स रहते हैं, करंट अकाउंट, कैपिटल अकाउंट। तो डेफिनेटली अगर उस तरीके से इंपोर्ट कर रहे हैं रशिया से ऑयल, पेड वहां पे, पेमेंट जो वहां पर आईएनआर में हो रही है, तो डेफिनेटली एग्जांपल आपका करंट अकाउंट पेमेंट का ही है।
As current account depicts the export and import of goods and services and transfer payments. ठीक है जी, तो I hope यहाँ पर आपको ये चीज क्लियर होगी हो। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। फोर्थ क्वेश्चन में ये इकोनॉमी से रिलेटेड थोड़ा, बेसिक से रिलेटेड थोड़ा क्वेश्चन था कि जो Monetary base रहता है उसमें कौन कौन सी चीजें आपकी इंक्लूड की जाती हैं। चार ऑप्शंस आपको दी गई थी, आपको बताना था इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। तो बेसिकली अब इस कॉन्सेप्ट को मैं थोड़ा ये भी कह सकता हूं कि हाँ जी हो सकता है कुछ दिक्कत आई हो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में। तो पहली बात करेक्ट आंसर यहाँ पर देख लेते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका फर्स्ट, सेकंड एंड फोर्थ था। अब किस तरीके से करेक्ट आंसर था, I hope यहाँ पर आपने सारी स्टेटमेंट्स तो पढ़ी ली होंगी, आपको समझ भी आ गई होंगी किस तरीके की स्टेटमेंट्स के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। अब बात करते हैं इस पूरे कॉन्सेप्ट के बारे में। जो Monetary base मतलब जो आपकी इसमें कौन कौन सी चीजें इंक्लूड की जाती हैं, जो करेंसी सर्कुलेटिंग इन पब्लिक है एज वेल एज जो आपके नॉन बैंक डिपॉजिट्स हैं कमर्शियल बैंक्स के पास, तो ये आपके और साथ साथ जितने भी आपके इस तरीके के डिपॉजिट्स हैं जो कि सेंट्रल बैंक द्वारा वहां पर रेगुलेट किए जा रहे हैं, तो वो सभी आपके इस Monetary base में इंक्लूड किए जाते हैं। अब इसको थोड़ा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि आरबीआई यहाँ पर मनी एग्रीगेट्स जैसे कि M zero, M one, M two, M three और साथ के साथ एम फोर, इन्हें यहां पर यूज करता है ताकि मनी सप्लाई को इकोनॉमी में हम समझ सकें किस तरीके से यहां पर मनी सप्लाई चलती है। अब एक थोड़ा सा समझेंगे कि कैसे आपका ये काम करता है। एम जीरो, ठीक है जी, इसे हम कहते हैं monetary base, reserve money. Comment box में बताइए कि हाई पावर्ड मनी भी क्या इसे ही कहते हैं, ठीक है जी। अब ये जो आपका एम जीरो रहेगा इसमें कौन कौन सी चीजें इंक्लूड होंगी, जो करेंसी इन सर्कुलेशन है कि आप देख रहे हैं उस तरीके से पैसा जो आपका इकोनॉमी में रोटेट कर रहा है, जो सर्कुलेशन में चल रहा है, वो आपका इंक्लूड रहेगा। बैंक के जो डिपॉजिट्स रहेंगे आरबीआई के पास, आपको पता है उस तरीके रिवर्स रेपो ऑपरेशंस के तरीके से भी कुछ कुछ पैसा वहां पर रखती है आरबीआई अपना उस तरीके से, साथ साथ सीआरआर के माध्यम से भी पैसा वहां पर थोड़ा बहुत रखना होता है आरबीआई के पास बैंकर्स को। फिर बैंक रिजर्व की मतलब उनके वॉल्ट में जो पैसा वहां पर पड़ा हुआ है, ठीक है जी, अपनी ऑपरेशन को कंडक्ट करने के लिए, उस तरीके से अगर कोई विड्रॉल वहां पर चाहता है तो वो पूरा करने के लिए, सभी ऑब्लिगेशन को पूरा करने के लिए, और जो बाकी डिपॉजिट्स हैं आरबीआई के पास, तो ये सभी हमारे, इसे हम कहते हैं Monetary base, ठीक है जी, रिजर्व मनी जिसे हम यहां पर कहते हैं। तो ये आपका एम जीरो में यहां पर इंक्लूड किया जाता है। फिर आती है बात एम वन के बारे में। अब एम वन को हम यहां पर कहते हैं नैरो मनी, ठीक है जी, एम वन और एम टू दोनों को ही हम यहां पर नैरो मनी कहते हैं। अब इसमें क्या इंक्लूड होंगी चीजें, जो करेंसी पब्लिक के पास है जो कि हमने उस तरीके से वहां पर देखी, फिर जो आपके डिमांड डिपॉजिट्स हैं with the banking system, demand deposits में आपके किस तरीके के अकाउंट से आएंगे, जैसे आपका सेविंग अकाउंट हो गया, ठीक है जी, उस तरीके का आपका करंट अकाउंट हो गया, तो ये जितने भी आपके डिपॉजिट्स होंगे ये आपके बैंकिंग सिस्टम में आएंगे, और जो बाकी डिपॉजिट्स रहेंगे आरबीआई के पास, तो ये आपकी दो कैटेगरीज यहाँ पर डिवाइड होगी, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब जो आगे का खेल है एम टू, अब अगर एम वन में आप डाल दें जो पोस्ट ऑफिस के पास जो सेविंग बैंक, जो आपका पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक है उसके पास जितने भी सेविंग डिपॉजिट्स होंगे और उसे एम वन में ऐड कर दें तो हमारे पास एम टू यहां पर आ जाता है, ठीक है जी। अब फर्दर अगर आप देखें कि जितना हम एम जीरो से एम टू या एम टू तक जो अभी तक पहुंच चुके हैं उतनी ज़्यादा वहां पर लिक्विडिटी कम होती जाएगी। जो जितने भी अकाउंट्स के बारे में हम बात कर रहे हैं ये उस तरीके से हमारी जो इसकी अवेलेबिलिटी है लिक्विडिटी में अगर हम बात करें कि हमें कितना रैपिडली ये अवेलेबल हो सकता है कैश की फॉर्म में, उतना ज़्यादा ये यहाँ पर कम होता जाएगा। ठीक है जी। अब वैसे ही एम वन में अगर आप यहाँ पर ऐड कर दें टाइम डिपॉजिट्स जो कि बैंकिंग सिस्टम के पास है कि किसी ने एफडी करवाई है, आरडी करवाई है और एक तरीके से फिक्स आपका वहां पर डिपॉजिट्स वहां पर शुरू करवाए हैं, अगर एम वन में आप उन सब चीजों को ऐड कर दें तो हमारे पास रिजल्ट आ जाता है एम थ्री का। ठीक है जी। अब ये जो आपका एम वन और एम टू है इन्हें हम यहां पर नैरो मनी के नाम से जानते हैं। हालांकि जो आपका एम थ्री और एम फोर है उसे हम यहां पर एम, बेसिकली ब्रॉड मनी के नाम से यहां पर जाना जाता है कि अब आपने क्या किया एम फोर की कैलकुलेशन में एम थ्री में आपने जितने भी बाकी डिपॉजिट्स थे पोस्ट ऑफिस के पास सभी डिपॉजिट्स को यहां पर इंक्लूड कर दिया कि ऐसा तो नहीं है। अब पोस्ट ऑफिस, अब आपको ध्यान रखना है उस तरीके करंट अकाउंट फैसिलिटी वहां पर अवेलेबल नहीं कर सकते, आप सेविंग्स अकाउंट वहां पर खुलवा सकते हैं या फिर अपनी किसी प्रकार की एफडी और आरडी वहां पर करवा सकते हैं। एम फोर में क्या कह रहे हैं कि इस तरीके से जितना भी आपका डिपॉजिट्स रहेंगे बेसिकली इन इन पोस्ट ऑफिस के पास, वो सभी जब आप ऐड कर देंगे एम थ्री में तो हमारे पास एम फोर यहाँ पर आ जाएगा। तो ये बेसिक सी कैटेगराइजेशन है जो कि आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और कमेंट बॉक्स में बताइए कि इस चीज से मनी मल्टीप्लायर का क्या लेना देना है, क्या मनी मल्टीप्लायर इन पांच पैरामीटर से कैलकुलेट किया जा सकता है? कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या फॉर्मूला वहां पर यूज किया जाता है। तो I hope यहाँ पर आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। और वही चीज यहाँ पर भी पूछी गई थी कि टोटल करेंसी जो आपकी सर्कुलेट कर रही है पब्लिक में, बिल्कुल हाँ वो हमने देखा वहां पर sum of total capital, sorry जो आपका ये सेकंड ऑप्शन है कि करेंसी जो कि फिजिकली वॉल्ट्स में रखी जा रही है कमर्शियल बैंक से, जिसे हम बैंक रिजर्व भी वहां पर कहते हैं, तो जी हाँ ये भी आपका इंक्लूड होगा Monetary बेस में, या जिसे हम कह सकते हैं जो बेस मनी जो आपकी वहां पर रहती है, और उसके अलावा जो कमर्शियल बैंक्स के रिजर्व सेंट्रल बैंक के पास हैं, तो ये तीनों ही ऑप्शंस यहां पर बिल्कुल फिजिबल हैं। सम ऑफ टोटल कैपिटल जो कि सारी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का जो कि रेगुलेट किया जाए सेंट्रल बैंक द्वारा, ये डेफिनेटली यहां पर नहीं रहेगा, इसमें आपके बाकी डिपॉजिट्स भी यहां पर इंक्लूड किए जाएंगे। तो I hope यहां पर आपको चीजें समझ आ गई हो कि किस तरीके से Monetary base से हम एम फोर, एम जीरो से एम फोर तक कैसे कैसे बढ़ते जाते हैं। तो ये थोड़ी सी कॉन्सेप्ट है जो कि आपको अपने दिमाग में रखना है। फिर वही बात करें आज के लास्ट क्वेश्चन के बारे में, AgriStack प्रोग्राम के बारे में आपसे बात की जा रही थी, कुछ स्टेटमेंट्स यहां पर दी गई थी, बताना था कौन कौन स्टेटमेंट आपको यहां पर करेक्टली बता रही है। तो पहले स्टेटमेंट कह रहे हैं कि इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव है एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म यहां पर तैयार करना फार्मर्स के लिए जो कि प्रोवाइड करेगा end to end services for them. Second में कह रहे हैं कि बेटर स्टोरेज फैसिलिटीज यहां पर प्रोवाइड करनी है ताकि वो जिस प्रकार की डिस्ट्रेस सेल जो वहां पर करते हैं उसे हम प्रिवेंट कर सकें कि जब बहुत ही रेट कम चलता है तब भी वो वहां पर सेल्स कर देते हैं, ठीक है जी, तो वैसी स्टोरेज फैसिलिटीज रहेंगी तो उसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं। थर्ड में कह रहे हैं कि ये रिलेटेड है to the use of blockchain technology in the APMC markets ताकि करप्शन को हम रिड्यूस कर सकें। या फोर्थ में कह रहे हैं नन ऑफ the above. तो यहां पर जो करेक्ट ऑप्शन थी वो थी हमारी फर्स्ट ऑप्शन की एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म यहां पर तैयार करने की बात की जा रही है AgriStack के माध्यम से कि कलेक्शन रहेगी टेक्नोलॉजीज और डिजिटल डेटाबेसेस की जो कि फोकस रहेगा फार्मर्स और agriculture sector पे, कि एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म यहां पर तैयार किया जाएगा जिसके चलते फार्मर्स को एंड टू एंड सर्विसेज वहां पर प्रोवाइड की जाएगी। एक इसके चलते आपका यूनिक डिजिटल आइडेंटिफिकेशन, एक हम कहते हैं आईडी कार्ड यहाँ पर फार्मर्स का तैयार किया जाएगा, जिसमें उनकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ठीक है जी, आधार नंबर वगैरह सभी चीज़ें होंगी वो इंक्लूडेड रहेगी। लैंड उनके पास कितनी अवेलेबल है, कौन से अगर उसकी हम टारगेटिंग प्रॉपरली कर सके, हाँ जी ये आपका लैंड पार्सल है, ये पर्टिकुलरली इस व्यक्ति को यहाँ पर बिलोंग करता है। फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन किस तरीके से उनके वहाँ पर लोन्स एक्सटेंडेबल है या नहीं, किस प्रकार की प्रोडक्शन वो एक साल में कर पा रहे हैं, तो ये सभी चीज़ें, ये सभी डिटेल्स यहाँ पर आपकी इस आईडी कार्ड में अवेलेबल रहेगी। तो इसके चलते मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने साइन किया मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग माइक्रोसॉफ्ट के साथ, ताकि उस तरीके से हंड्रेड विलेजेस में इन छह स्टेट्स यहाँ पर एक पायलट रन प्रोग्राम यहाँ पर रन कर सकें। और एट प्रेजेंट जो आपके मेजॉरिटी ऑफ फार्मर्स हैं, डेफिनेटली अब इस तरीके के जो छोटे मोटे जो फार्मर्स हैं, बहुत सारे इश्यूज यहाँ पर आते हैं, ठीक है जी, उस तरीके के एडवांस टेक्नोलॉजीज को ये एक्सेस नहीं कर पाते, क्रेडिट फैसिलिटीज इन्हें यहाँ पर इंप्रूव नहीं हो पाती, तो डेफिनेटली इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से ये सभी सर्विसेज का एक्सेसिबिलिटी यहाँ पर बढ़ेगी और उनको भी बेटर सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी। अब इसमें काफ़ी चीज़ें यहाँ पर यूज़ की जाएंगी, बट कुछ कुछ इशूज़ भी हैं। अब AgriStack में सबसे बड़ा इशू यहाँ पर सामने क्या आ रहा है कि उस तरीके से अब लैंड डिटेल्स भी यहाँ पर रिकॉर्ड करने की बात की जा रही है, बट हमारे जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं वो बहुत ही इनएफिशिएंट तरीके से वहाँ पर मेंटेन्ड है, तो डेफिनेटली उसके ऊपर पहले सरकार को काम करना पड़ेगा। एक जो कि हम कंक्लूसिव टाइटलिंग की जो वहाँ पर बात करते हैं कि हाँ जी आपका इस तरीके से एक नया सिस्टम यहाँ पर तैयार किया जाएगा, उसको लागू करना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा अगर आपको इस तरीके के AgriStack जैसे इनिशिएटिव्स वहाँ पर लॉन्च करने हैं। फिर डेटा प्राइवेसी, क्योंकि इतना सारा डेटा फार्मर की पर्सनल इन्फॉर्मेशन, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन सभी चीज़ें वहाँ पर स्टोर की जा रही हैं, तो जो हमारी डेटा प्राइवेसी भी एक इशू यहाँ पर रहेगा। तो ये कुछ कुछ इश्यूज हैं, अगर इसे रिजॉल्व कर देते हैं तो डेफिनेटली AgriStack बहुत ही एक रेवोल्यूशनरी आइडिया रहेगा और इसके चलते हमारा agriculture sector भी यहाँ पर रेवोल्यूशनाइज होगा। तो ये थे आपके आज के पांच क्वेश्चंस। आई होप आप में से सभी ने ही बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया और जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए। और साथ के साथ जो इस वीकेंड आपका साइंस एंड टेक का जो मैराथन सेशन वहां पर होने वाला है, डेफिनेटली उसके लिए अपना दस से आगे दो तीन घंटे तक की अपनी विंडो क्लियर रखिए कि आपको अटेम्प्ट करना है, पीवाईक्यूज देखने हैं, यूपीएससी किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, इस चीज़ के बारे में आपको अच्छे से इन्फॉर्मेशन वहां पर गेन करनी है। डॉक्टर डीएस सर आपका सेशन वहां पर लेंगे, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन वो होने वाला है। तो डेफिनेटली कोशिश कीजिए कि मंडे को दस से लेकर आपके आगे वाले आने वाले दो तीन घंटे तक आप कुछ भी ना करें, बस वो सेशन वहां पर अटेम्प्ट करें ताकि आपकी एक बहुत ही अच्छे तरीके से प्रिपरेशन हो जाए और आपको आइडिया लग जाए कि कैसे क्वेश्चंस यूपीएससी वहां पर पूछ सकता है। So that will be all, all the very best and have a good preparation.